नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं next9life। बॉलीवुड एक्ट्रेस sonali bendre की खूबसूरती का हर कोई कायल है। जब सोनाली ने फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा तो उनकी सुंदरता पर काफी एक्टर्स फिदा हो गए थे। सोनाली ने सरफरोश, हम साथ-साथ हैं और मेजर साहब जैसी कई बेहतरीन सुपरहिट फिल्मों में काम किया है और अपनी मुसीबत से सभी का दिल भी जीता। सोनाली ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई फिल्म आग से की थी। इस फिल्म में सोनाली के साथ सुपरस्टार गोविंदा नजर आए थे। ये फिल्म नहीं चली, लेकिन इन्हें अपनी पहली फिल्म के लिए ही फिल्मफेयर की तरफ से new face of the year award जरूर मिला था। अपने अभिनय और अदाओं से एक्ट्रेस ने सिर्फ आम जनता ही नहीं बल्कि कई बड़ी हस्तियों को भी अपना दीवाना बनाया है। सोनाली की खूबसूरती के लोग इस कदर कायल थे कि एक क्रिकेटर ने तो उन्हें किडनैप करने तक की धमकी दे दी थी। सोनाली का नाम अभिनेता, राजनेता और क्रिकेटर के साथ जुड़ा था। इस लिस्ट में पहला नाम था सुनील शेट्टी का। जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ये दोनों उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई सुपरहिट फिल्म भाई में एक दूसरे के नजदीक आए थे। हालांकि इन्होंने अपने बीच बढ़ने वाली करीबियों के भनक सेट पर मौजूद ज्यादा लोगों को नहीं लगने दी। दोनों के बीच नजदीकियां इतनी बढ़ गई कि सोनाली ने सुनील शेट्टी को शादी के लिए भी प्रपोज कर दिया था, जिसे सुनील ने स्वीकार कर लिया था। दोनों की शादी को लेकर बॉलीवुड में खूब चर्चाएं चली। आखिर में दोनों एक नहीं हो पाए। सुनील शेट्टी के बाद सोनाली का नाम बाला साहब ठाकरे के भतीजे और मशहूर राजनेता Raj Thackrey के साथ भी जुड़ा था। कहा जाता है कि Raj Thackrey को सोनाली से मोहब्बत थी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Raj Thackrey सोनाली से शादी करना चाहते थे, लेकिन जब ये बात तत्कालीन शिवसेना प्रमुख बाल ठाकरे तक पहुंची तो उन्होंने Raj Thackrey को सोनाली से शादी करने के लिए साफ इनकार कर दिया। इसके अलावा सोनाली को चाहने वालों की लिस्ट में एक क्रिकेटर का भी नाम है। जी हाँ, अपने जमाने के स्टार खिलाड़ी शोएब अख्तर सोनाली के प्यार में पागल हो गए थे। उनकी सोनाली के प्रति दीवानगी इतनी बढ़ गई थी कि वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार थे। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि सोनाली ने उनका प्रपोजल स्वीकार नहीं किया तो वह उन्हें किडनैप करवा लेंगे। इन सेलिब्रिटीज के साथ नाम जुड़ने के बाद बारह नवंबर दो हज़ार दो को सोनाली ने अपना हाथ जीवन भर के लिए फिल्म डायरेक्टर गोल्डी बहल के हाथों में दे दिया और उनसे शादी कर ली। जब उन्नीस सौ चौरानवे में सोनाली और गोल्डी की पहली मुलाकात हुई और गोल्डी उन्हें पसंद करने लगे तो उन्होंने सोनाली के सामने अपने दिल की बात रखी, मगर सोनाली ने इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया था। गोल्डी इनकार के बाद भी हिम्मत नहीं हारे और सोनाली का खूब ध्यान रखते रहे। इसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक पार्टी के दौरान घुटनों पर बैठकर सोनाली को शादी के लिए प्रपोज किया और सोनाली मान गई।
फिर दोनों ने चार साल तक एक दूसरे को डेट किया और 2002 में शादी कर ली थी। ऐसे और अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।